स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में। अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हैं और अपनी एग्जाम 2023 में देंगे तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम बायोलॉजी के प्रश्न पत्र योजना के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। यहाँ पर हम बारहवीं क्लास के जीव विज्ञान के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। समय अवधि की बात करें तो ये पेपर आपका तीन घंटे और पंद्रह मिनट का होगा। यहाँ पर आपके कुल अंक की बात करें यानी पूर्णांक की बात करें तो यहाँ पर ये छप्पन अंक का होगा। यहाँ पर उद्देश्य दिए गए हैं जो आपके चार पार्टों में यहाँ पर पेपर आएगा। इसके बारे में हमने लिख दिया गया है कि कौन सा पार्ट कितने किसे कहते हैं और किस प्रकार से आएगा। यहाँ पर देख सकते हैं परिभाषा, ज्ञान का अर्थ है कि यहाँ पर परिभाषाओं से है। परिभाषाएं आपके बाईस अंक का यहाँ पर आएगा, यानी अवबोध यानी अंतर और तुलनात्मक क्वेश्चन यहाँ पर आपके ग्यारह नंबर के आएंगे। यहाँ पर अभिव्यक्ति और ज्ञान उपयोगी यानी कि अपने ज्ञान का उपयोग करके आप अपना मत प्रकट करने वाले क्वेश्चन यहाँ पर बारह अंक के आएंगे। मौलिकता यानी कौशल, जिसके अंदर आपसे चित्र, डायग्राम इस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ पर जो ग्यारह नंबर के आएंगे। टोटल यहाँ पर छप्पन नंबर होते हैं। अब यहाँ पर हम जान लेते हैं कि कौन सा क्वेश्चन किस प्रकार से आएगा और कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन यानी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर टोटल तेरह क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से नौ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव और चार क्वेश्चन यहाँ पर खाली स्थान वाले आएंगे, जो यहाँ पर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। अति लघुरात्मक क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर आठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो यहाँ पर एक अंक का होगा एक क्वेश्चन। यहाँ पर लघुरात्मक क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर बारह क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो यहाँ पर डेढ़ नंबर का एक क्वेश्चन होगा। दीर्घोत्तरी क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो यहाँ पर तीन नंबर का होगा। अगर निबंधात्मक क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो एक क्वेश्चन यहाँ पर चार नंबर का होगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर देख सकते हैं कुल क्वेश्चन यहाँ पर अड़तीस पूछे जाएंगे। यहाँ पर संभावित समय दिया गया है। अगर इस हिसाब से आप अपने समय को मेजरमेंट करते हैं तो आपका पेपर दिए गए समय में आसानी से हल हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन से पार्ट यहाँ पर कितने नंबर के आएंगे। यहाँ पर पार्टों के सामने यहाँ पर अंक दिए हुए हैं जिसे आप देख सकते हैं। अब अब आगे चलते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट बात करते हैं कि यहाँ पर कौन से पार्ट से किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहाँ पर हम ब्लूप्रिंट के बारे में अब बात कर लेते हैं। यहाँ पर इसको चार भागों में बांटा गया है। सबसे पहला पोर्शन यहाँ पर परिभाषा वाला पोर्शन दिया गया है, दूसरा यहाँ पर अंतर यानी तुलनात्मक क्वेश्चन वाला पोर्शन दिया गया है, तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो अपने ज्ञान का उपयोग करके अपना मत वा, मत वाले क्वेश्चन दिया गया है, और तीसरा क्वेश्चन तीसरा चौथा पोर्शन यहाँ पर दिया गया है चित्र वाले क्वेश्चन यानी डायग्राम वाले क्वेश्चन यहाँ पर किस प्रकार से करने इसका पोर्शन दिया गया है। ब्लूप्रिंट को समझने के लिए आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में पता होना चाहिए। सबसे पहले उन जानकारियों के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर विकल्प योजना, जिसके अंदर आपको योजक चिन्ह यानी कि डैश का चिन्ह मिलेगा, उसे बहुविकल्पिक प्रश्न कहेंगे। किस प्रकार से कहेंगे चलो हम जान लेते हैं। यहाँ पर इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाएगा। देख सकते हैं निम्नलिखित निम्नलिखित को परिभाषित करते हुए एक एक उदाहरण लिखिए। इसके अंदर आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं जिसे आप इनका उदाहरण देकर इनको समझाना होगा। इस प्रकार के क्वेश्चन अगर लिखा हुआ है तो उसे आप डैश के रूप में जानेंगे। यहाँ पर दूसरा ऑप्शन दिया गया है रिक्त स्थान, डैश और ऊपर यहाँ पर प्लस स्थान दिया गया है तो इसे आप रिक्त स्थान क्वेश्चन वाले क्वेश्चन मानेंगे। यहाँ पर डैश और ऊपर हैज वाले क्वेश्चन दिया गया है तो इसे आप आंतरिक विकल्प वाले क्वेश्चन जानेंगे। और दूसरा यहाँ पर दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट यह है, कोष्टक के बाहर वाली संख्या अंकों के रूप में जानेंगे और भीतर दिया गया है उसे आप प्रश्न मानेंगे, तभी आप इस ब्लूप्रिंट को समझ पाएंगे। यहाँ पर हम फर्स्ट पार्ट की बात कर लेते हैं जिसका नाम है जीवों में जनन। इसके अंदर यहाँ से परिभाषा और ज्ञान के रूप में यहाँ पर एक क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन पूछा जाएगा, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन यहाँ पर एक पूछा जाएगा। एक अति लघुत्तम क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाएगा, यहाँ से दो क्वेश्चन दो नंबर के पूछे जाएंगे। यहाँ पर सेकंड पार्ट की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं कि परिभाषाओं के या परिभाषाओं के रूप में यहाँ पर निबंधात्मक क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जो यहाँ पर चार नंबर का होगा। तीसरे पार्ट की बात करें जिसका नाम है मानव में जनन। यहाँ पर देख सकते हैं कि एक लघु उत्तरीय क्वेश्चन पूछा जाएगा जो यहाँ पर आपका डेढ़ नंबर का होगा। और यहाँ पर आगे बात करें तो यहाँ पर लघु उत्तरीय क्वेश्चन ही एक और पूछा जाएगा जो भी यहाँ पर डेढ़ नंबर का होगा। यहाँ से एक चित्र और यहाँ पर एक परिभाषा पूछा जाएगा। जो यहाँ पर टोटल की बात करें तो यहाँ पर तीन नंबर का होगा, जहाँ पर दो क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे। यहाँ पर चौथे पार्ट की बात करें जिसका नाम है जनन स्वास्थ्य, तो यहाँ पर एक बहुविकल्पी क्वेश्चन पूछा जाएगा और एक ही बहुविकल्पी क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ पर एक अतिलघुत्तम क्वेश्चन है और एक वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाएगा, जो यहाँ पर बहुविकल्पी क्वेश्चन के अंदर होंगे, यानी कि दूसरे क्वेश्चन के अंदर यहाँ पर पूछे जाएंगे। पांचवें पार्ट की बात करें जिसका नाम है वंशागति तथा विविधता के सिद्धांत। यहाँ पर ये फर्स्ट यानी अतिलघुत्तम क्वेश्चन जो परिभाषाओं से पूछा जाएगा, यहाँ पर बहुविकल्प के रूप में पूछा जाएगा। एक लघुत्तम क्वेश्चन पूछा जाएगा, लघु उत्तरीय क्वेश्चन जो यहाँ पर डेढ़ नंबर का होगा। यहाँ पर एक क्वेश्चन यहाँ पर खालिस्तान वाले क्वेश्चन में पूछा जाएगा जो यहाँ पर चित्र से रिलेटेड आपका हो सकता है। और यहाँ पर एक लघु उत्तरीय क्वेश्चन ही पूछा जाएगा जो यहाँ पर डेढ़ नंबर का होगा। यहाँ पर कुल टोटल तीन अंक तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो यहाँ आपके पाँच नंबर का होगा। हम छठे पार्ट की बात करें जिसका नाम है वंशागति के आणविक आधार, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर अंतर टाइप से क्वेश्चन पूछा जाएगा जो यहाँ पर आपका निबंधात्मक क्वेश्चन होगा। यहाँ पर ज्ञान का उपयोग करके अपना मत देने वाले क्वेश्चन यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो बहुविकल्पी क्वेश्चन के आधार पर होगा, जो आपके एक वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन और एक अति लघुत्तम क्वेश्चन होगा। यहाँ पर कुल टोटल की बात करें तो यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जो आपके छः अंक के होंगे। यहाँ पर आगे बात करें तो यहाँ पर सातवां पार्ट है जिसका नाम है विकास। इसके अंदर बात करें तो यहाँ पर अंतर से क्वेश्चन पूछा जाएगा जो यहाँ आपके डेढ़ नंबर का होगा, जो आपके लघु उत्तरीय क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ पर एक चित्र पूछा जाएगा जो आपके डेढ़ नंबर का होगा। यहाँ पर टोटल बात करें तो यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो आपके तीन अंक के होंगे।
यहाँ पर आठवें पार्ट की बात करें जिसका नाम है मानव स्वास्थ्य तथा रोग, इसके अंदर एक वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन पूछा जाएगा जो आपके बहुविकल्प के रूप में आएगा। यहाँ पर बात करें तो अपने ज्ञान का उपयोग करके अपना मत देना यहाँ पर पूछा जाएगा, जिस जिसको आपको दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन पूछा जाएगा जो आपके तीन नंबर का एक क्वेश्चन होगा। यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जो यहाँ पर चार नंबर के होंगे। इस पार्ट से बात करें नौवें पार्ट से जिसका नाम है खाद्य उत्पाद में वृद्धि की कार्यनीति। यहाँ पर बात करें एक ज्ञान परिभाषाओं के रूप में पूछा जाएगा जो आपके डेढ़ नंबर का होगा, जो आप लघु उत्तरीय क्वेश्चन इसे बोल सकते हैं। यहाँ पर आगे बात करें तो यहाँ पर एक लघु उत्तरीय क्वेश्चन ही पूछा जाएगा जो आपका ज्ञान का उपयोग करके अपना मत देने वाले क्वेश्चन से होगा। यहाँ पर टोटल बात करें तो यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो आपके तीन अंक के होंगे। यहाँ पर अगर दसवें पार्ट की बात करें जिसका नाम है मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव, यहाँ पर लघु उत्तरीय क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर एक क्वेश्चन लघु उत्तरीय क्वेश्चन पूछा जाएगा जो आपके परिभाषाओं से रिलेटेड होगा। यहाँ पर एक क्वेश्चन यहाँ पर बहुविकल्प के रूप में पूछा जाएगा और यहाँ पर डेढ़ नंबर का लघु उत्तरीय क्वेश्चन पूछा जाएगा जो आपसे अंतर के रूप में पूछा जा सकता है। यहाँ पर आगे बात करें तो यहाँ पर एक कुल टोटल की बात करते हैं, यहाँ पर दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो आपके चार नंबर के हो गए हैं। के ग्यारहवें पार्ट की बात करें जिसका नाम है जैव प्रौद्योगिकी सिद्धांत एवं प्रक्रम, इसकी बात करें तो यहाँ पर एक बहुविकल्पिक क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन पूछा जाएगा। और यहाँ पर बात करें एक लघु उत्तरीय क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर डेढ़ नंबर का एक लघु उत्तरीय क्वेश्चन पूछा जाएगा और एक ही क्वेश्चन लघु उत्तरीय क्वेश्चन पूछा जाएगा जो आपके चित्र से होगा और एक अपने ज्ञान का उपयोग करके होंगे। कुल की बात करें तो यहाँ पर चार नंबर का आएगा और जो यहाँ पर दो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। पार्ट नंबर बारह की बात करें जिसका नाम है जैव प्रौद्योगिकी एवं उसके उपयोग, इसकी बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर तीन क्वेश्चन यहाँ पर बहुविकल्पी क्वेश्चन पूछे जाएंगे और एक क्वेश्चन यहाँ पर रिक्त स्थान वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा। जिसकी बात करें तो यहाँ पर एक चार नंबर का पार्ट है, लेकिन इस पार्ट से क्वेश्चन और क्वेश्चनों के अंदर पूछे जाएंगे, यानी कि दूसरे क्वेश्चन के अंदर इस पार्ट से क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे। यहाँ पर बात करें तेरहवें पार्ट की जिसका नाम है जीव एवं समष्टियाँ, इसकी बात करें तो यहाँ पर अंतर वाले क्वेश्चन से बात करें तो यहाँ पर बहुविकल्पी के रूप में पूछे जाएंगे और एक चित्र के रूप में यहाँ पर पूछा जाएगा जो आपके तीन नंबर का होगा। जो यहाँ पर बात करें तो दीर्घ उत्तरी क्वेश्चन आप इसे बोल सकते हैं। टोटल बात करें तो यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जो आपके चार नंबर का होगा। यहाँ पर हम चौदह पार्ट की बात करें जिसका नाम है परितंत्र, तो यहाँ पर एक वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन पूछा जाएगा जो आपसे परिभाषाओं से रिलेटेड होगा। एक यहाँ पर दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन पूछा जाएगा जो आपके तीन नंबर का होगा। यहाँ पर कुल टोटल की बात करें तो यहाँ पर चार नंबर का यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर पंद्रह पार्ट की बात करें जिसका नाम है जीव विविधता एवं संरक्षण, इसकी बात करें तो यहाँ पर एक वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन पूछा जाएगा जो आपके ज्ञान के उपयोग के आधार पर होगा और यहाँ पर एक रिक्त स्थान वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ पर कुल टोटल दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो दूसरे क्वेश्चनों में पूछे जाएंगे। यहाँ पर सोलहवें पार्ट की बात करें जिसका नाम है पर्यावरण के मुद्दे, इससे यहाँ पर एक रिक्त स्थान वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा जो परिभाषाओं से रिलेटेड होगा। यहाँ पर एक वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन पूछा जाएगा, नहीं अति लघुरात्मक क्वेश्चन पूछा जाएगा जो यहाँ पर आपके दो नंबर का होगा। कुल नंबर आप देख सकते हैं छप्पन नंबर का यहाँ पर बीस क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे।
विशेष ध्यान रखना होगा कि आपका पेपर 100% पेपर यहाँ पर ब्लू प्रिंट के अकॉर्डिंग नहीं आता है। यहाँ पर पचानवे प्रतिशत ही पेपर आपका ब्लू प्रिंट के अकॉर्डिंग ही आता है। 2022 के अंदर भी यहाँ पर ब्लू प्रिंट के अकॉर्डिंग पूरा पेपर नहीं आया था। यहाँ पर आपका 2023 का यहाँ पर मॉडल पेपर दिया गया है जिसे आप देख सकते हैं। अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का चैनल का लिंक है, वहाँ से आप या इसे डाउनलोड कर, कर सकते हैं। इसे, इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जिससे उन्हें भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। धन्यवाद।